नमस्कार, बबीता's किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं वाइट ब्रेड से डार्क चॉकलेट केक, जो बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत कम समय में, कम चीज़ों से, बहुत आसानी से पाँच मिनट में हम केक बनाकर रेडी कर लेंगे। तो आइए जानते हैं केक बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो वो है ये सारी चीज़ें। मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड ली है, ये है छः पीस, आप चार पीस का भी बना सकते हैं। और इसके किनारे कट करके ले लिए हैं मैंने, ये देखिए इस तरह से। और ये मैंने घर पर तैयार की है व्हिप्ड क्रीम, इसकी भी रेसिपी मैं अभी डालने वाली हूँ। और ये मैंने शुगर सिरप लिया है और ये मैंने डार्क चॉकलेट को मेल्ट करके ले लिया है डबल बॉलर से। और ये मैंने घिस के ले लिया है डार्क चॉकलेट को। यहाँ पर मैंने कैडबरी की डार्क चॉकलेट यूज़ की है, आप हर चीज़ सिरप भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए केक बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक स्लाइस ले ली है यहाँ पर ब्रेड की और इस पर मैंने शुगर सिरप लगा दिया है। शुगर सिरप ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा ही लगाना है ताकि इसमें मीठापन रहे। और ये मैंने मेल्ट की हुई चॉकलेट जो है वो लगाई है। आप इसकी जगह क्रीम भी लगा सकते हैं, व्हिप्ड क्रीम। अब हम इसे दूसरी ब्रेड से ढक देंगे इस तरह से और इसके ऊपर भी शुगर सिरप लगा लेंगे। शुगर सिरप मैंने तीन चम्मच शक्कर और चार चम्मच पानी को मेल्ट करके ले लिया है। तो अच्छी तरह से इसे लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से घुमाते हुए, और इस पर मैंने ये फिर से वही प्रोसेस किया है। फिर इसे इसी तरह से दूसरी ब्रेड से ढक दिया है। इस तरह से हमें लगाते हुए बना लेना है। यहाँ पर मैंने इसमें व्हिप्ड क्रीम में थोड़ी सी डार्क चॉकलेट मिला के ले लिया है ताकि फ्लेवर थोड़ा अलग आ जाए और देखने में भी अच्छा लगेगा इस तरह से। तो इसे भी मैंने कवर कर दिया है दूसरी ब्रेड से। फिर वही शुगर सिरप लगा लिया है, ये देखिए। फिर मैंने यहाँ पर वही व्हिप्ड क्रीम लगाई है और इस पर मैं थोड़ी सी घीस के जो चॉकलेट ग्रेट करके मैंने रखी हुई थी उसे डाल लूँगी। ये देखिए इस तरह से अच्छी तरह से डालते हुए दूसरी ब्रेड से मैं इसे कवर कर दूँगी, ये देखिए। और फिर वही प्रोसेस, ये मैंने शुगर सिरप लगा दिया है और इस पे मैंने वाइट वाली क्रीम लगाई है, ये देखिए। और इसके ऊपर भी मैं जो ग्रेटेड चॉकलेट है उसे मैं डाल दूँगी अच्छी तरह से।
बिल्कुल ऐसे ही। और दूसरी ब्रेड से मैं इसे फिर कवर कर दूँगी। ये चार ब्रेड से भी अच्छा बन जाता है। मैंने यहाँ थोड़ा मोटा लेने के लिए छः ब्रेड यूज़ की है। ये देखिए, और शुगर सिरप फिर लगा देंगे। फिर ऊपर से मैंने वाइट ब्रेड से इसे पूरी तरह से कवर करने वाली हूँ। ऊपर और साइड भी कवर कर देंगे हम। और इसे हम नाइफ की मदद से कर रहे हैं। बहुत अच्छे से लग जाती है क्रीम ऐसे में। ये देखिए, इस तरह से लगा देना है। बिल्कुल इसी तरह से साइड से भी लगा देंगे हम। अच्छे तरह से कवर कर दिया है मैंने। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है हमारा केक बन के रेडी हो गया है। चलो इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। और बिल्कुल जो हम केक बनाते हैं आटे से, मैदे से, बिल्कुल वैसा ही केक लग रहा है और खाने में भी इसका टेस्ट बिल्कुल वैसा ही होता है। ये ग्रेटेड जो चॉकलेट रखा हुआ है, इससे मैंने इसे डेकोरेट कर रही हूँ। ऊपर से भी और साइड से भी हम थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से लगाते हुए डेकोरेट कर देंगे। आप चोको चिप्स से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने इसमें चॉकलेट के छोटे छोटे पीसेस डाल के डेकोरेट किया है ऊपर से। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। बहुत ही सुंदर टेस्टी केक बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए, और बहुत जल्दी बनकर रेडी हो गया है ये। ये देखिए मैंने कट करके भी आपको दिखाया है कितनी बढ़िया लेयर बनी है इसकी। ये देखिए बहुत, मैंने छः ब्रेड लिए थे इसलिए ये थोड़ा मोटा दिखाई दे रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। ये देखिए कितनी बढ़िया लेयर आई है इसकी। जब हमारा तुरंत ही मन केक खाने का हो तो इस तरह से पाँच मिनट में आप ये केक रेडी कर सकते हैं और बिल्कुल इसका टेस्ट केक जैसा ही होता है। तो लीजिए हमारा केक रेडी है। तो यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.